जय हिंद दोस्तों, मेरा नाम है अतुल और स्वागत है आपका अपने YouTube channel Atul tech Bazaar में। दोस्तों ये है Poco X3 Pro device recently launch हुआ है और यहाँ पे एक डिमांडिंग वीडियो था कि भाई इसमें FPS मीटर जो है कंटिन्यू टेस्ट करो, जितने भी मोड यहाँ पे ग्राफिक्स सपोर्ट करता है। यहाँ पे मैं आपको सारे मोड में FPS टेस्ट कंटिन्यू यहाँ पे बताने वाला हूँ। PUBG boot camp play में भी कंटिन्यू FPS मीटर चेक करेंगे। वीडियो अच्छा लगे दोस्तों तो लाइक share और SUBSCRIBE करना ना भूलिएगा। Xiaomi और पोको की डिवाइस में इनबिल्ट FPS मीटर आपको देखने को मिलता है। तो यहाँ पे जैसे ही आप अबाउट फोन में जाओगे, वर्जन पे आपको टैप करना है और जो डेवलपर मोड है उसे यहाँ पे आपको इनेबल कर लेना है। इसके बाद दोस्तों यहाँ पे आपको एडिशनल सेटिंग का ऑप्शन मिलता है। एडिशनल सेटिंग में चले जाना है और यहाँ पे डेवलपर मोड जिसे आपने अभी अनलॉक किया है उस पर चले जाना है। यहाँ पे आपको मॉनिटरिंग का ऑप्शन मिल जाएगा, अच्छे सर्च कर लेना। पावर मॉनिटरिंग पे यहाँ पे जो पावर मॉनिटर का ऑप्शन है वहाँ पे चले जाना है और यहाँ पे आप देख सकते हो फ्रेम रेट मॉनिटर टूल्स जो है इसे स्टार्ट कर देना है। यहाँ पे दोस्तों इसी FPS मीटर को मैं यूज़ करने वाला हूँ। मैंने कोई third party FPS meter install नहीं किया है। काफ़ी एक्यूरेट यहाँ पे मिलता है देखने के लिए। यहाँ पे आप देख सकते हो 120 हर्ट्ज रिफ्रेश रेट के साथ FPS मीटर भी यहाँ पे चालू हो चुका है। तो इस तरह से दोस्तों अगर आप चाहो तो अपने Xiaomi या पोको के मोबाइल में इसे ऑन कर सकते हो। इससे पहले दोस्तों मैं आपको एक और चीज़ बता दूं, यहाँ पे जो रिफ्रेश रेट है 120 हर्ट्ज मिलता है। तो 120 हर्ट्ज रिफ्रेश रेट में ही यहाँ पे हम चेक करेंगे। यहाँ पे आप देख सकते हो 120 FPS अभी यहाँ पे आ रहा है और जो बैटरी आप देख सकते हो 25% है। थोड़ा बहुत यहाँ पे बैटरी ड्रेनिंग टेस्ट भी हम कर लेंगे। तो यहाँ पे सेटअप जो है मैंने तैयार कर लिया है। अब यहाँ पे जो ग्राफिक्स है आप देख सकते हो स्मूथ और एक्सट्रीम का यहाँ पे ऑप्शन आपको मिलता है। FPS यहाँ पे आप देख सकते हो 30 FPS यहाँ पे दिखा रहा है। इसे डेक करके आप इधर उधर कर सकते हो, जैसे आप इसे इनेबल करते हो। बैलेंस में भी यहाँ पे आपको एक्सट्रीम का ऑप्शन मिलता है। इवन HD और HDR में भी आपको एक्सट्रीम का ऑप्शन मिल जाता है। अल्ट्रा HD भी आप यहाँ पे गेमिंग कर सकते हो, जो कि काफ़ी अच्छी बात है। काफ़ी अच्छा ग्राफिक्स देखने को मिलेगा, बट FPS थोड़ा यहाँ पे गिर जाता है। मीन्स हम यहाँ पे सभी जो सेटिंग है ग्राफिक्स की, सभी में हम यहाँ पे FPS मीटर लगा के चेक करेंगे। तो सबसे पहले स्मूथ और एक्सट्रीम में हम यहाँ पे खेलेंगे। तो फटाफट से दोस्तों यहाँ पे जो गेमिंग सेटअप है मैंने तैयार कर लिया है और यहाँ पे गेमिंग को हम स्टार्ट करते हैं। लॉबी में यहाँ पे आप देख सकते हो FPS मीटर जो है कंटिन्यू आपको बताएगा। यहाँ पे आप देख सकते हो जो FPS है 61, 60, 59 के आसपास जो है यहाँ पे जो है मेंटेन कर रहा है। काफ़ी अच्छा इस एक्सपीरियंस यहाँ पे है गेमिंग का। इस मोबाइल में आपको मिलता है स्नैपड्रैगन का 860 प्रोसेसर और ये काफ़ी अच्छा मोबाइल है जो कि इस रेंज में आपको इस कीमत में अभी मार्केट में अवेलेबल है। फिलहाल दोस्तों आपको कंटिन्यू आप यहाँ पे देख रहे होंगे 60 59 FPS के आसपास ही यहाँ पे अभी यूज़ हो रहा है। चलिए फटाफट से इससे भी आगे थोड़ा सा करके मैं आपको आगे की गेमिंग दिखाता हूँ।
आपको एक बार फिर से याद दिला दूँ, स्मूथ और एक्सट्रीम सेटिंग में हम यहाँ पे अभी खेल रहे हैं और आप देख सकते हो जो एफपीएस है फ्रेम पर सेकंड वो यहाँ पे अभी 60 59 के आसपास ही है। और यहाँ पे दोस्तों एक और चीज़ बता दूँ यार, ये मैं सर्वाइव के लिए नहीं कर रहा हूँ, पबजी गेमिंग मुझे उतना अच्छा नहीं आता है, तो यहाँ पे सिर्फ आपको एफपीएस के रिगार्डिंग मैं यहाँ पे इंफॉर्मेशन दे रहा हूँ किस किस ग्राफिक सेटिंग में आपको कितना एफपीएस मिलता है। तो यहाँ पे भाई मैं ढेर हो चुका हूँ। अभी हम जो है दूसरी सेटिंग में गेम करेंगे और देखेंगे कि उसमें एफपीएस कितना मिलता है। तो इस बारी दोस्तों यहाँ पे बैलेंस और एक्सट्रीम में हम खेलेंगे और यहाँ पे गेम को जो है फटाफट से स्टार्ट करता हूँ। यहाँ पे दोस्तों 860 जो प्रोसेसर है काफ़ी अच्छा प्रोसेसर है, वेल ऑप्टिमाइज प्रोसेसर है और इसमें आपको काफ़ी ज़्यादा फीचर्स मिल जाते हैं। अगेन से आप यहाँ पे देख सकते हो बैलेंस और एक्सट्रीम में हम यहाँ पे खेल रहे हैं और जो फ्रेम है यहाँ पे 60 59 ही है, इससे थोड़ा भी नीचे ये नहीं जा रहा है। तो यहाँ पे अगर आप गेमिंग कंटिन्यू करते हो तो जो एफपीएस है यहाँ पे बिल्कुल भी ड्रॉप नहीं होने वाला है, आपको बिल्कुल भी लैग या फिर फ्रेम ड्रॉप का इशू जो है वो नहीं आने वाला है। यहाँ पे इस ऑप्शन में, इस ग्राफिक सेटिंग में भी आप कंटिन्यू काफ़ी अच्छी तरीके से गेमिंग कर सकते हो। तो इस बार दोस्तों यहाँ पे हम एचडी और एक्सट्रीम को यूज़ करने वाले हैं और यहाँ पे सेटिंग को मैंने सेव कर दिया है। अगेन से यहाँ पे मैं लॉबी में अब इस बार आपको दिखा देता हूँ। यहाँ पे आप देख सकते हो 60 F P S, fifty nine F P S के आसपास ही बता रहा है एच डी एक्सट्रीम में, जो कि एक हाई ग्राफिक सेटिंग है। मोस्टली बहुत ही कम डिवाइस में आपको एच डी एक्सट्रीम का ऑप्शन मिलता है। यहाँ पे 860 प्रोसेसर में काफ़ी ज़्यादा ऑप्टिमाइजेशन आपको मिलते हैं। तो ये जो ऑप्शंस है इस Poco X3 Pro device में आपको मिल जाता है। तो अगेन से आप यहाँ पे देख सकते हो कंटिन्यू एफपीएस रीडिंग यहाँ पे मीटर कर रहा है और यहाँ पे जो है आपको 60 59 के आसपास ही देखने को मिलता है एफपीएस। बूट कैम्प में लैंड करके भी यहाँ पे आपको मैं बता देता हूँ। यहाँ पे आप देख सकते हो जो एफपीएस है यहाँ पे 58 अभी एक बार ही दिखा था, 58, 59 और 60, इसके भी पीछे ये नहीं जा रहा है। मीन्स दोस्तों यहाँ पे आप देख सकते हो हाई ग्राफिक सेटिंग में आप खेल रहे हो एच डी एक्सट्रीम में, तो भाई थोड़ा बहुत तो यहाँ पे आगे पीछे आपको देखने को मिलेगा ही, बट फ्रेम ड्रॉप मुझे इतना यहाँ पे लैगिंग इशू वगैरह नहीं आ रहा है। काफ़ी ज़्यादा स्मूथ तरीके से यहाँ पे आप पबजी गेमिंग कर सकते हो और कोई भी इशू इस फ़ोन में इस प्रोसेसर के साथ आपको नहीं मिलेगा। काफ़ी ज़्यादा स्मूथ तरीके से आप पबजी गेमिंग जो है इसमें कर सकते हो। तो भाई इस सेटिंग के साथ भी यहाँ पे थोड़ा सा मैं आपको फास्ट फॉरवर्ड करके दिखा देता हूँ। वैसे एफपीएस मीटर आपको कंटिन्यू दिख रहा होगा स्क्रीन में, यहाँ पे आप देख सकते हो 58 के आसपास ही जाता है, उसके पीछे यानी 57 एफपीएस में अभी कभी भी अभी यहाँ पे आपको देखने को नहीं मिलेगा। तो काफ़ी अच्छा है एच डी एक्सट्रीम में जो आप यहाँ पे गेमिंग कर रहे हो, काफ़ी अच्छे तरीके से गेमिंग कर सकते हो।
चलिए दोस्तों, अब ग्राफिक सेटिंग जो है एच डी आर एक्सट्रीम में हम खेलते हैं। ये बहुत ही ज़्यादा हाई है ग्राफिक सेटिंग और यहाँ पे एच डी आर एक्सट्रीम में थोड़े बहुत फ्रेम ड्रॉप आपको देखने को मिल सकते हैं। एफ पी एस मीटर जो है थोड़ा बहुत डाउन यहाँ पे हो सकता है क्योंकि ये काफ़ी ज़्यादा हाई ग्राफिक सेटिंग है। तो भाई लॉबी में यहाँ पे आप देख सकते हो अभी भी यहाँ पे sixty, fifty nine, sixty, fifty nine के आसपास ही है। यहाँ पे मैं इसे ड्रैग करके अच्छे तरीके से आपको यहाँ पे दिखा देता हूँ। आप देख सकते हो अभी हम खेल रहे हैं भाई एच डी आर एक्सट्रीम में और एच डी आर एक्सट्रीम में भी आप देख सकते हो। मुझे ऐसा लग रहा था कि कुछ पीछे जाएगा 58, 57, 56 तरफ, लेकिन यहाँ पे आप देख सकते हो 60 एफ पी एस अभी भी मेंटेन यहाँ पे किया हुआ है। कंटिन्यूसली यहाँ पे जो है एफ पी एस मीटर जो ऑन है आप यहाँ पे देख सकते हो सामने स्क्रीन पे। चलिए बूट कैंप में भी लैंड करके हम देखते हैं। तो यहाँ पे दोस्तों अगेन से आप देख सकते हो एच डी आर एक्सट्रीम पे है यार सेटिंग और काफ़ी अच्छे तरीके से यहाँ पे वेल मेंटेन किया हुआ है। यहाँ पे आप देख सकते हो 60 एफ पी एस भी दिखा रहा है, 59 जा रहा है, बट उसके जो पीछे है वो नहीं जा रहा है। मीन्स यहाँ पे काफ़ी अच्छे से एच डी आर एक्सट्रीम में भी आप पबजी गेमिंग कर सकते हो, कोई भी दिक्कत इस मोबाइल में आपको यहाँ पे नहीं जाने वाली है। कंटिन्यू यहाँ पे आप एफ पी एस मीटर को चेक कर सकते हो। यहाँ पे कोई भी वीडियो एडिट नहीं किया गया है। एच डी आर एक्सट्रीम में यहाँ पे काफ़ी स्मूथ तरीके से पबजी गेमिंग यहाँ पे आप कर सकते हो। अब सबसे ज़्यादा हाई सेटिंग जिससे ये मोबाइल सपोर्ट करता है अल्ट्रा एच डी पे हम यहाँ पे खेलेंगे और डेफिनेटली दोस्तों फ्रेम रेट यहाँ पे काफ़ी ज़्यादा गिरने वाले हैं क्योंकि ये काफ़ी ज़्यादा हाई रेजोल्यूशन वाली सेटिंग है और काफ़ी अच्छे ग्राफिक्स इसमें आपको देखने को मिलते हैं। वैसे हमने यहाँ पे 25 में रखा था, अब 60% 16% हो गया है, मीन्स यहाँ पे 9% बैटरी ड्रेनिंग हुई है। वैसे हम बहुत से मोड में खेल रहे हैं तो बैटरी परसेंटेज में ऐसे ही आपको यहाँ पे दिखा दिया। अब यहाँ पे आप देख सकते हो अल्ट्रा एच डी में जो हम खेल रहे हैं तो फ्रेम देख सकते हो यहाँ पे F P S per second thirty nine forty F P S यहाँ पे दिखा रहा है। मैंने पहले ही बोला था काफ़ी ज़्यादा हाई रेजोल्यूशन वाली सेटिंग है। अभी भी यहाँ पे आप देख सकते हो अल्ट्रा एच डी पे हम यहाँ पे रन कर रहे हैं और thirty nine forty F P S पे यहाँ पे गेमिंग हमें मिल रही है। इस सेटिंग में दोस्तों बहुत बहुत कम मोबाइल ही सपोर्ट करते हैं, फ्लैगशिप लेवल के मोबाइल सपोर्ट करते हैं, फिर भी आप इसमें यहाँ पे खेल सकते हो और 40 एफ पी एस मिल रहा है तो भी यार बहुत बेटर है। काफ़ी अच्छा यहाँ पे स्मूथ एक्सपीरियंस है, कुछ भी यहाँ पे लैगिंग फ्रेम ड्रॉप वगैरह का इश्यू नहीं आ रहा है। हाँ, थोड़ा सा मोबाइल जो है हीट हो रहा है, थोड़ा बहुत तो यहाँ पे हीटिंग इश्यू आएगा ही जब आप इतनी ज़्यादा हाई ग्राफिक सेटिंग में गेमिंग करते हो। वैसे आप देख सकते हो कंटिन्यू यहाँ पे forty four thirty nine F P S ही यहाँ पे मिलता है अगर आप अल्ट्रा एच डी में इस मोबाइल से गेमिंग करते हो। तो ये था दोस्तों सभी ग्राफिक सेटिंग में complete F P S test Poco X three Pro का। काफ़ी अच्छी डिवाइस है, 860 प्रोसेसर के साथ काफ़ी स्मूथ एक्सपीरियंस आपको इस मोबाइल में मिलने वाला है। यहाँ पे काफ़ी ज़्यादा अच्छी अच्छी ग्राफिक सेटिंग आपको मिल जाती है। इवन दोस्तों कोई भी लैग इशू नहीं मिलता है।
इस मोबाइल के रिगार्डिंग और भी बहुत से वीडियो आपको इस चैनल पे मिल जाएंगे और आपको कौन से वीडियो चाहिए मुझे कमेंट सेक्शन में बता दीजिएगा या फिर टेलीग्राम ग्रुप को भी ज्वाइन कर सकते हैं। मिलते हैं दोस्तों नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद बोलते रहिए, वंदे मातरम।